तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो swallowed star के नेक्स्ट इन नोवेल के एपिसोड नंबर 412 में आपका स्वागत है। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में अभी तक हमने देख लिया कि Luo Feng को माउंटेन के ऊपर घर बनाने की इजाज़त मिल चुकी होती है और इसी कारण कई सारे नाइट बहुत ही गुस्सा होते हैं कि आखिरकार एक अनडाइंग उनके साथ कैसे रह सकता है और भले ही प्राइमर के उस सिटी की अनुमति क्यों ना हो, आखिर उनके साथ ऐसा अन्याय कैसे हो सकता था। और यहाँ पर Luo Feng के साथ भी डिफ्रेंशिएट किया जा रहा था और अभी वक्त था Luo Feng को अपनी असली ताकत दिखाने के लिए कि क्या Luo Feng कर सकता है। और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि सभी लोग वंडर कर रहे होते हैं कि आखिरकार बार्क मिरर एम्पर क्या करेगा। और यहाँ पर Luo Feng भी अनडाइंग बन चुका है तो उन दोनों में फाइट होना तो लाजमी है। अब फिर हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे एक यूनिवर्स नाइट खड़ा होता है और वो बार्क नाइट से पूछता है कि बार्क मिरर एम्पर आखिरकार तुम यहाँ पे क्या करने वाले हो। अब दिखाया जाता है हमें कई सारे हायर्स को जो कि इसी के इंतजार में थे और सबको पता था कि नाइन रिमोटनेस व्हिर्लपूल में Luo Feng यानी ब्लेड रिवर एम्पर का पीछा मतलब बार्क मिरर एम्पर ने पीछा किया था। और बार्क मिरर एम्पर कहता है कि मैं यहाँ पर हूँ ब्लेड रिवर एम्पर के लिए। और यहाँ पर सब लोग भी हैरान हो जाते हैं कि आगे क्या होने वाला है। दिखाया जाता है Luo Feng को जो कि बार्क मिरर एम्पर की तरफ देखते हुए पूछता है कि आखिरकार तुम मुझे क्यों ढूंढ रहे हो बार्क मिरर एम्पर। तो ये सुनकर वो बोलता है कि मैं तुम्हें यहाँ पे अस्सी हज़ार सालों से नहीं देखा हूँ और मैं ये देख पा रहा हूँ कि तुम और भी ज़्यादा पावरफुल हो चुके हो। ब्लेड रिवर एम्पर क्या तुम एक अनडाइंग बन चुके हो। अब दिखाया जाता है वहाँ पे जितने भी हायर्स होते हैं वो सभी यहाँ पे ताज्जुब में होते हैं कि Luo Feng क्या कहने वाला है और यहाँ पे आखिरकार बार्क मिरर एम्पर आया क्यों है। अब दिखाया जाता है हमें बार्क मिरर एम्पर को। अब यहाँ पे जितने भी हायर्स होते हैं वो सभी वंडर्स में होते हैं और वो सोच रहे होते हैं कि ब्लेड रिवर एम्पर भले ही पावरफुल है लेकिन वो बार्क मिरर एम्पर के साथ कंपेयर किया नहीं जा सकता है, क्योंकि बार्क मिरर एम्पर एक यूनिक लाइफ फॉर्म है जो कि यूनिवर्स नाइट तक को भी टक्कर दे सकती है। और बात करें ब्लेड रिवर एम्पर की तो वो सिर्फ एक नॉर्मल सा इंसान है जो कि उससे थोड़ा सा कमज़ोर होगा लेकिन वो थोड़ा सा स्ट्रांग भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पर उन सबको यही नहीं पता था कि Luo Feng ने तो अपने परफेक्ट जीन्स को भी हासिल कर लिया है। कहाँ बार्क मिरर का 2000 था, वहाँ पे Luo Feng का 10,081 हो चुका था जो कि उसके मुकाबले 5 टाइम ज़्यादा पावरफुल हो चुका था और वो परफेक्ट बीइंग के रूप में आ चुका था। अब यहाँ पे कई सारे के बीच में डिस्कशन होने लगता है लेकिन Luo Feng इन सारे डिस्कशन पे बिल्कुल ही ध्यान नहीं देता है और वो बार्क मिरर एम्पर का जवाब देते हुए कहता है कि तुम तो सच में परसेप्टिव हो, तुम मुझे देख सकते हो और तुमने सही कहा, मैं अभी अभी ही अनडाइंग बना हूँ। तो ये सुनकर बार्क मिरर एम्पर हंसते हुए कहता है कॉन्ग्रेचुलेसन और वो कहता है कि एक लेजेंडरी ब्लेड रिवर एम्पर जो कि अपनी सेक्टर लॉर्ड में रह के ही एम्पर लिमिट को मार सकता था, जो कि अपने सेक्टर लॉर्ड में रह के ही मेरे हाथों से बच के भाग सकता था, जो कि मेरे मड नाइट के अटैक से भी जिंदा बचकर भाग सकता है। और तुमने six lakh twenty thousand battle में से ऑलमोस्ट सभी बैटल्स को जीत लिया। तुम तो सच में लेजेंडरी ब्लेड रिवर एम्पायर कहलाने के लायक हो। दिखाया जाता है कि बार्कमेयर एम्पायर भले ही ब्लेड रिवर एम्पायर के बारे में तारीफ कर रहा था, लेकिन उसकी आवाज़ से ये साफ पता चल रहा था कि वो बहुत ही गुस्से में था और एग्रेसिव तरीके से बोल रहा था। दिखाया जाता है कि सभी लोग उन सब की बातों को बड़े ही ध्यान से सुन रहे थे और उन्हें भी ये पता था कि Luo Feng की रेपुटेशन क्या थी। अब दिखाया जाता है बार्टमेयर एम्पायर को, जो कि आगे बोलते हुए कहता है कि जबकि तुम एक अनडाइंग बन चुके हो, मैं यह एडमिट कर सकता हूँ कि मैं तुम्हारे जितना अच्छा नहीं था जब मैं सेक्टर लॉर्ड का बंदा था, लेकिन मैं यहाँ पे देख सकता हूँ कि तुम अनडाइंग बन चुके हो और तुम्हारी पावर भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो ये सुनकर Luo Feng उसका शुक्रिया अदा कहता है। जिसके बाद बॉटमियर एम्पायर कहता है कि अगर यहाँ पे तुम सेक्टर लॉर्ड में रह के ही इतने पावरफुल थे तो यहाँ पे ज़रूर तुम अनडाइंग बन के बहुत ज़्यादा पावरफुल बन चुके होंगे। जितने भी हायर्स होते हैं वो बड़ी ध्यान से उन सब की बातों को सुन रहे होते हैं। यहाँ पे बार्टमियर एम्पायर फाइनली कहता है कि मैं यहाँ पर आया हूँ पहले तो तुम्हें कंग्रेचुलेट करने के लिए, दूसरी बात यह है कि मैं तुम्हें यहाँ पे चैलेंज करने के लिए आया हूँ। ब्लेड रिवर एम्पायर तुम मेरे चैलेंज के वर्ती दो, मैं तुम्हें यहाँ पे लाइफ एंड डेथ में बैटल एरिना में चैलेंज करता हूँ, क्या तुम्हें ये डेयर मंजूर है? बोलो ब्लेड रिवर एम्पायर। अब बाद में एम्पायर Luo Feng की तरफ ही घूर कर देख रहा होता है कि क्या Luo Feng उसके इस डेयर को मान पाएगा या फिर नहीं, उसको एक्सेप्ट करेगा या फिर नहीं। और वहाँ का एटमॉस्फेयर को दिखाया जाता है जो कि थोड़ा सा टेंस हो जाता है और साइलेंट हो जाता है कि क्या Luo Feng उसके इस ऑफर को एक्सेप्ट करेगा या फिर नहीं। और अब फिर हमें दिखाया जाता है जहाँ पे Luo Feng कहता है कि लाइफ और डेथ बैटल आखिरकार यहाँ कहाँ होने वाला है, क्या तुम इसे वर्ल्ड ऑफ ग्लोरी के अंदर करवाना चाहते हो? तो यहाँ पे बाद में एम्पायर कहता है कि नहीं, बिल्कुल नहीं, वर्ल्ड ऑफ ग्लोरी में आखिर कैसे हो सकता है। मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि मैं तुमसे एक रियल लाइफ और battle means real life death battle करना चाहता हूँ, उसमें असली ज़िंदगी और मौत का खेल होने वाला है। मैं यहाँ पे तुम्हारे लिए एंसेस्ट्रल गॉड सीक्रेट रीजन में एक जगह को चूज करूँगा जहाँ पे हम लोग फाइट करेंगे। अभी तुम पे निर्भर करता है कि तुम यहाँ पे इसको एक्सेप्ट करते हो या फिर नहीं। क्या तुम्हें इतनी हिम्मत है कि क्या तुम मेरे इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर पाओगे या फिर नहीं? तुम्हें यहाँ पे कोई भी एक्सक्यूज़ बनाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ बताओ क्या तुम इसको एक्सेप्ट करते हो या फिर नहीं। अगर तुम डरते हो तो ना बोल सकते हो, क्योंकि यहाँ पे तुम एक पीयरलेस टैलेंट हो और यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे डिसअपॉइंट ना करो। अब यहाँ दिखाया जाता है बाद में एम्पायर Luo Feng की तरफ ही देखने लगते हैं, वो देखते हुए कहता है कि एक्सेप्ट करोगे या फिर नहीं। और अब फिर यहाँ पे हमें दिखाया जाता है पूरे ही माहौल को, जहाँ पे tens of millions of iron बड़े ही ध्यान से उनकी बातों को सुन रहा होता है। ब्लेड रिवर एम्पर एक लेजेंड था और उसके इस जवाब का सब लोग इंतजार कर रहे होते हैं। और अब फिर हमें दिखाया जाता है Luo Feng को, जो कि उसके सामने देख रहा होता है और वो फाइनली कहता है कि आखिरकार मैं ऐसा क्यों ना इसको एक्सेप्ट करूं जबकि तुम अपने ही मौत को देख रहे हो। तो ये सुनकर जितने भी हायर्स होते हैं वो सभी बहुत ही थ्रिल मजे में आ जाते हैं कि क्या यहाँ पर तो फाइट होने वाली है। और बाद में को भी दिखाया जाता है जो कि खुश होता है और वो कहता है कि तो तुमने एक्सेप्ट कर लिया। तो Luo Feng कहता है कि ऑफ कोर्स मैं आखिरकार किसी भी अनडाइंग फाइटर्स का यहाँ पे चैलेंज को डिनाई नहीं करूँगा। और यहाँ उसके इस आवाज़ पूरी तरह से गूंज जाती है और जितने भी हायर्स होते हैं वो सभी हैरान हो जाते हैं कि यहाँ पे Luo Feng कह रहा है कि वो यहाँ पे किसी भी अनडाइंग फाइटर्स के चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेगा, वो यहाँ पे किसी भी अनडाइंग फाइटर से नहीं डरता। उसके कहने का मतलब ये हुआ। अब दिखाया जाता है कि वहाँ पे सब लोग स्माइल कर रहे होते हैं, सबको लग रहा होता है कि Luo Feng इससे नहीं जीत पाएगा क्योंकि सामने वाला बार्कमेयर एम्पायर एक स्पेशल लाइफ फॉर्म है और Luo Feng तो एक ह्यूमन ही है। दिखाया जाता है हमें बार्कमेयर एम्पायर को, जहाँ पे वो कहता है ठीक है अब मैं तुम्हें यहाँ पर एक लोकेशन भेज दूंगा, वहाँ पे आ जाओगे। और वो कहता है कि जो चंग एम्पायर हम दोनों के बीच में जज रहेंगे, वही यहाँ पर देखेंगे। अब यहाँ पे सब लोग रेडी हो जाते हैं और Luo Feng उससे टाइम पूछता है। अब यहाँ पे वो कहता है कि जितनी जल्दी हो सके मैं बता दूंगा और ये मैच हम लोग आधे दिन बाद ही करने वाले हैं। तो Luo Feng भी इसके लिए इंतजार कर लेता है और मान जाता है। और फिर हमें बताया जाता है कि Luo Feng का ये बैटल का न्यूज़ चारों तरफ आग जैसा फैल जाता है और जितने भी हायर्स थे एंसेस्ट्रल गॉड स्कूल में वो सारे बहुत ही थ्रिल हो जाते हैं। और बात रहे ये भले ही एक बैटल थी सिर्फ अनडाइंग के बीच में ही, लेकिन यहाँ पे टू यूनिवर्स नाइट के बीच का भी बैटल इतना अटेंशन नहीं ड्रॉ करता है जितना कि Luo Feng और यहाँ पे बार्कमेयर एम्पायर के इस बैटल के कारण हुआ था, जो कि सिर्फ एक अनडाइंग थे, लेकिन ये एक लेजेंडरी बैटल होने वाली है और चारों तरफ ये आग से फैल जाती है और चारों तरफ बातें होने लगती है Luo Feng के बारे में कि Luo Feng रेकलेस है और यहाँ पे बहुत ही लंबा चौड़ा डिस्कशन होता है जो कि यही है कि Luo Feng यहाँ पे कमजोर है, आखिर वो कैसे जीतेगा। तो इन सबको पार्ट में स्किप करता हूँ क्योंकि ये बोरिंग टाइप का है। फिर हमें सीन चेंज कर दिखाया जाता है Luo Feng को, जो कि बोहोनिया आइलैंड पे आ चुका होता है। और Luo Feng कहता है कि लगता है कि बार्कमेयर एम्पायर बहुत ही कॉन्फिडेंट है। हमें Luo Feng का सोल स्लेव टियानचेन एम्पायर को दिखाया जाता है, यहाँ पे वो कहते हैं मास्टर कि प्राइमर के और सिटी लीडर ने आपके लिए एक बहुत ही बड़ा चैलेंज खड़ा कर दिया है आपको माउंटेन साइड थंडर आइलैंड पे रहने के लिए, क्योंकि वहाँ पर सिर्फ नाइट ही रहते हैं और आपके आने वाले जनरेशन के लिए परेशानियां होने वाली थी, लेकिन ये एक अच्छा मौका है आपको अपने पावर को दर्शाने के लिए। Luo Feng भी इसके लिए रेडी था और वो पहले से ही बोल देता है कि जश्न की तैयारी करो क्योंकि मैं तो जीतने ही वाला हूँ। अब फिर हमें सीन चेंज कर एंसेस्ट्रल गॉड सीक्रेट रीजन के फ्लोटिंग माउंटेन रीजन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे बार्कमेयर एम्पायर आ चुका था। Luo Feng भी वहाँ पे आ जाता है और ये टाइम था दोनों के बीच में फाइट करने का।
और अब फिर बाद में एम्पर कहता है कि तुम तो बड़े ही जल्दी आ चुके हो और यहाँ पे मैं जानता हूँ कि तुम्हारे पास ट्रू ट्रेजर है, लेकिन देखता हूँ कि क्या तुम अपने ट्रू ट्रेजर के बदौलत मेरे हाथों से बच पाते हो या फिर नहीं। तो यहाँ पर भी Luo Feng स्माइल करता है और कहता है कि जो सोचना है तुम्हें सोचो, लेकिन मरने वाले तो तुम ही हो। फिर हमें वर्ल्ड ऑफ ग्लोरी के एक ओपन एयर स्क्वायर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे कई सारे हायर्स आ चुके होते हैं और सभी लोग आए हुए थे बाद में एम्पर के और Luo Feng के एम्पर Luo Feng के बीच के मैच को देखने के लिए। यहाँ पे हमें बाद में एम्पर को भी दिखाया जाता है, जो कहता है कि मैं इस बैटल को वर्चुअल नेटवर्क में ब्रॉडकास्ट करने वाला हूँ, सबको लाइव दिखाने वाला हूँ, ये भी दिखाने वाला हूँ कि यहाँ पर कौन असली विजेता है। तो ये सुनकर Luo Feng कहता है कि क्या तुम अपनी हार को सबके सामने दिखाना चाहते हो? तो ये सुनकर यहाँ पे वो कहता है कि ये तुम्हें जल्दी ही पता चल जाएगा। अब यहाँ पे बार्क मिरर एम्परर बहुत ही एरोगेंट हो रहा था, जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे फाइट स्टार्ट हो जाती है। Luo Feng उसके सामने खड़ा हुआ होता है और फिर हमें दिखाया जाता है कि दोनों एक तरफ आगे बढ़ने लगते हैं और वो अपने गॉडली पावर को बर्न करना शुरू कर देता है और दिखाया जाता है कि तभी वहाँ का स्पेस भी ट्विस्ट होने लगता है। बाद में एम्पर बात करें किसी भी अदर स्पेशल लाइफ फॉर्म से तो वो थोड़ा सा छोटा था, लेकिन वो ह्यूमन बीइंग से तो बड़ा ही था और वो साइज में एडवांटेज रखता था Luo Feng के लिए। यहाँ पे वो उस पर अटैक कर देता है, लेकिन दिखाया जाता है कि Luo Feng बड़ी आसानी से उसको झेल लेता है, जिसको देखकर उसे विश्वास नहीं होता कि Luo Feng ने आके इसको कैसे सह लिया, क्योंकि उसने अपनी गॉडली बॉडी को बर्न किया होता है और इसमें Luo Feng को थोड़ा सा ना थोड़ा सा हर्ट होना ही था, लेकिन Luo Feng ने उसे बड़ी ही आसानी से रोक लिया होता है। यहाँ पे उसको पता चल जाता है कि Luo Feng ने अपने पावर को छुपाया हुआ था। तो ये देखकर Luo Feng उससे कहता है कि ये बहुत ही लेट हो चुका है और Luo Feng भी उस पर अटैक कर देता है और Luo Feng इस वक्त अपने काउंटलेस स्टार कार्विंग्स को यूज कर रहा था। Luo Feng ने उसके अंदर अपनी गॉडली पावर को भी इंजेक्ट कर दिया था और ये Luo Feng का स्टार टावर के अंदर का थ्री अल्टीमेट मूव था ना, Luo Feng उसके सेकंड मूव को यूज कर रहा था, जिसमें कि Luo Feng के पास टोटल 520 मिनिएचर ब्लैक होल्स जैसे क्रिएचर्स थे जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल थे। और ये पावर किसी भी यूजर पे डिपेंड करता है, जिसका यूजर जितना ज़्यादा पावरफुल होगा उसका ट्रेजर उतना ज़्यादा पावरफुल बन जाएगा। Luo Feng की अभी गॉडली बॉडी किसी भी यूनिवर्स नाइट के पावर को बिलोंग करती है, उसको टक्कर दे सकती है और Luo Feng ने इसको अच्छे से ऐसे यूटिलाइज करना सीख लिया होता है। अब दिखाया जाता है बार्कमेर एम्पायर को, जो कि बहुत ज़्यादा टेरिफाइड हो चुका था और वो जान चुका था कि Luo Feng के पास एक ट्रू ट्रेजर है और इस ट्रू ट्रेजर की पावर बहुत ही ज़्यादा है। Luo Feng कहता है कि मैंने बहुत पहले ही कह दिया था तुम बहुत ही लेट हो चुके हो। और दिखाया जाता है कि वो जितने भी 520 मिनिएचर ब्लैक होल्स होते हैं वो एक बीस्ट गॉड का फॉर्म ले लेते हैं, वो सभी कनेक्ट हो जाते हैं और वो सभी बीस्ट गॉड टेल बन जाते हैं और वो एक ही साथ में मिलकर बार्कमेयर एम्पर पे अटैक करते हैं और इसकी पावर बहुत ही ज़्यादा होती है। वो दिखाया जाता है कि वो दर्द से करा उठता है और इसे देखकर बार्कमेयर चिल्लाते हुए कहता है कि तुम ह्यूमन, तुम सिर्फ अपने ट्रू ट्रेलर के बदौलत ही पावरफुल बन सकते हो। और यहाँ पे वो कहता है मैं स्पेशल लाइफ फॉर्म हूँ, मैं यहाँ पे इतनी आसानी से तो नहीं मरने वाला हूँ। जिसके बाद वो भी अपने ट्रू ट्रेजर को कास्ट करने लगता है और यहाँ पे वो स्पेस का यूज़ करने लगता है, उस पर अटैक करना शुरू कर देता है। अब दिखाया जाता है कि उनमें बहुत ही भयंकर फाइट होने लगती है और Luo Feng अभी यहाँ पे बीस्ट गॉड की यूज़ कर रहा होता है, लेकिन यहाँ पे उसकी इस पावर का भी असर Luo Feng पर नहीं होता है, जिसे देखकर बार्कमैन एम्पर पूरी तरह से टेरिफाइड हो जाता है, डर जाता है और वो कहता है ये इम्पॉसिबल हो सकता है, ये नामुमकिन है, ऐसा कैसे हो सकता है, मैंने अपने गॉडली बॉडी के 6% को डिस्ट्रॉय कर दिया है, लेकिन फिर भी उसके आर्मर को कुछ भी नहीं हो पाया है। Luo Feng का अटैक इतना ज़्यादा पावरफुल था कि उसके 6% गॉडली बॉडी भी डिस्ट्रॉय हो गई थी उसके एक ही अटैक से, जबकि उसने अपने ऊपर प्रोटेक्टिंग आर्मर को भी लगाया हुआ था और उसे विश्वास हो गया था कि यहाँ पर Luo Feng बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। यहाँ पे हमें Luo Feng के टेक्निक के बारे में बताया जाता है कि Luo Feng के पास जो तीन टेक्निक्स थी, पहले में 160 स्टार्स होती है और दूसरे में 520 स्टार्स होती हैं और Luo Feng ने इसी का यूज़ किया होता है। फिर Luo Feng उसकी तरफ आगे बढ़ता है और कहता है कि तुम मरने वाले हो बार्कमैन एम्पर, तुम्हें कोई नहीं बचा सकता। वो उस पर अटैक करना शुरू कर देता है, लेकिन हमें दिखाया जाता है बार्कमैन एम्पर को जो कि हंसते हुए कहता है कि तुम्हारी गॉडली बॉडी मेरे से बड़ी है और यहाँ पर तुम्हें अपने गॉडली बॉडी को बर्न करने की ज़रूरत होगी मुझे हराने के लिए। लेकिन हमें दिखाया जाता है Luo Feng को, जहाँ पर Luo Feng हंसने लगता है और हमें दिखाया जाता है बार्कमैन एम्पर को जो कहता है कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है, तुम्हारी गॉडली बॉडी अभी तक कमजोर क्यों नहीं हुई है। यहाँ पे Luo Feng के पास में अलग टेक्निक होती है अपनी गॉडली बॉडी को रिस्टोर करने के लिए। Luo Feng कहता है कि ये मेरी क्लोन टेक्निक की वजह से हुई है और हमें बताया जाता है कि आखिर Luo Feng अपने गॉडली बॉडी को बर्न करने के बावजूद भी अपने गॉडली बॉडी को फिर से रिकवर कैसे कर पाया। हमें बताया जाता है कि Luo Feng ने अपने एक रिंग में रिमोट ओशन बॉडी को रखा हुआ था। रिमोट ओशन बॉडी की हाइट पहले ही 5500 माइल्स से ऊपर जा चुकी थी और ये रिमोट ओशन उसे पूरी तरह से गॉडली बॉडी के लिए एंडलेस एनर्जी प्रोवाइड करती है और ये Luo Feng के लिए एक सोर्स बन गया होता है उसकी गॉडली बॉडी को इन्फिनाइट पावर देने के लिए। और Luo Feng इसी तरीके से अपने अर्थली बॉडी को 100% तक रख पाता है। और हमें दिखाया जाता है बार्कमैन एम्पर को जिसकी गॉडली बॉडी डैमेज होते जाती है, उसकी गॉडली बॉडी 51 परसेंट, फोर्टी फाइव परसेंट, थर्टी नाइन परसेंट ही बचती है। लेकिन Luo Feng की गॉडली बॉडी हंड्रेड परसेंट ही होती है क्योंकि नाइन इमोर्टल्स की ओशियन उसे एंडलेस सप्लाई दे रही होती है। और दिखाया जाता है हमें यहाँ पर उस बंदे को बार्टमेयर एम्परर को, जो कहता है तुम और तुम्हारे टीचर ट्रू एम, तुम दोनों ने मुझे बहुत ही यहाँ पे तंग किया है। वो यहाँ तक इतना ज़्यादा हो चुका था कि वो अपने आप को एक्सप्लोड करने वाला था। दिखाया जाता है कि वो अपने आप को एक्सप्लोड कर देता है, लेकिन यहाँ पे Luo Feng के सामने उसकी एक भी नहीं चलती क्योंकि Luo Feng का गॉडली बॉडी भी कुछ नहीं होने वाला था। और दिखाया जाता है वह एक जोर का ब्लास्ट होता है, Luo Feng वहाँ पे बच जाता है और उसे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। फाइनली Luo Feng ने बार्कमेयर एम्परर को मार दिया होता है। और फिर हमें सीन चेंज कर दिखाया जाता है, तभी वो मरता है तो उसके ट्रेजर बाहर निकल जाते हैं, जिसको लूटने के लिए पिंग फाइन नाइट आ जाता है, जो कि बाद में एम्परर के गिरे हुए ट्रेजर को लूटने के लिए आया हुआ होता है। अब दिखाया जाता है Luo Feng को, जो कि उसको अपने पॉकेट में रख लेता है और वो कहता है कि आखिरकार तुम इसे कैसे ले सकते हो। अब पिंग फाइन नाइट वहाँ पे आया हुआ था उन सब के रेफरी बन के, और यहाँ पे उसका पहले से ही मोटिव था मरे कोई भी उसका ट्रेजर वही लूट लेगा, लेकिन Luo Feng की स्पीड के कारण वो पहले ही उस रिंग को अपने पास रख लेता है। उसे हमें दिखाया जाता है उस बंदे को, नाइट को, जो कहता है ब्लेड रिवर एम्परर तुम बहुत ही ज़्यादा लालची हो। अब Luo Feng मुड़ता है और पेंग फेंग नाइट को देखता है जो कि उसकी तरफ बढ़ रहा होता है, और यहाँ पे वो कहता है Luo Feng उससे कि पेंग फेंग नाइट तुम एक कैंडिडेट डिफाइन जनरल हो और तुम इतने स्टूपिड नहीं हो सकते हो, क्या तुम्हें सच में लगता है कि मैं उस ट्रेजर को तुम्हें दे सकता हूँ? ये कितना ही मजाक है, अगर तुम इसे लेना चाहते हो तो तुम इसे कभी भी नहीं ले पाओगे। अब ये सुनकर पेंग फेंग नाइट बहुत ही गुस्सा होता है। अब यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बता दिया कि उसने पहले ही रूल बना दिया था कि जो भी मरेगा वो उसके ट्रेजर को ले ही लेगा, लेकिन यहाँ पे Luo Feng ने उसको पहले ही ले लिया होता है अपनी स्पीड के कारण। अब दिखाया जाता है कि पेंग फेंग नाइट असल में एक डिफाइन जनरल होता है, मतलब ये कि वो 72 डिफाइन जनरल इनहेरिटेंस में से एक था और उसकी सोल एम्पलीफिकेशन ऑलरेडी 100 टाइम ज़्यादा बढ़ चुकी थी और वो अपने लिए सोल अटैक का भी यूज़ करना जान गया था और उसके पास बहुत ही पावरफुल टेक्निक्स थी जो कि अटैकिंग टाइप टेक्निक्स थी और इसकी पावर भी बहुत ही ज़्यादा होती है। और मैं आपको बता दूं कि ये पेंग फेंग नाइट असल में नाइट नहीं होता है बल्कि ये यूनिवर्स ओवरलॉर्ड होता है जो कि नाइट से एक लेवल अप होता है। अब दिखाया जाता है कि वो Luo Feng के पीछे पड़ा होता है जिससे कि वो उसके उस साइड ट्रू ट्रेजर को ले सके, Luo Feng पे अटैक कर सकता है और उस पर वो सोल पे अटैक करता है, लेकिन Luo Feng का वो टावर पर Luo Feng के सोल को बचा लेता है और यहाँ पे वो भी हैरान हो जाता है। और हमें दिखाया जाता है Luo Feng को जो हंसते हुए कहता है पेंग फेंग नाइट तुम्हारी टेक्निक इतनी भी इम्प्रेसिव नहीं है। इसके बाद वो वहाँ से भागने लगता है। अब पेंग फेंग नाइट को हैरानी हो जाती है कि आखिर कैसे हो सकता है।
आखिर Luo Feng ने उसके इस सोल अटैक को कैसे रेसिस्ट कर लिया है। और पेंग फेंग नाइट पूरी तरह से शौक था, उसे पता था कि उसके पास ट्रू सोल ट्रेजर है, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि इतनी आसानी से वो उसके अटैक को सह लेगा। दिखाया जाता है कि वो उसके पीछे पड़ जाता है उसके उन सारे ट्रेजर को लेने के लिए, और Luo Feng वहाँ से भागने की कोशिश कर रहा होता है और वो अपने टेक्निक को परफॉर्म करके निकल रहा होता है। अब पेंग फेंग नाइट भी पीछे कैसे हटने वाला था और उसे पता था कि उसे जल्दी से जल्दी Luo Feng को पकड़ना होगा, नहीं तो उसके पास इतना समय नहीं है, क्योंकि ह्यूमन रेस के दूसरे बंदे जो कि सुप्रीम बीइंग से वो यहाँ पे आएंगे और वहाँ पे वो Luo Feng को बचा लेंगे। अब दिखाया जाता है कि वो अपने लॉ डोमेन को यूज़ करता है और hundreds of millions of miles के स्पेस को वहाँ पे साइलेंट कर देता है और Luo Feng को उसके लॉ डोमेन में ट्रैप करने की कोशिश करने लगता है। यहाँ पे Luo Feng भी उसके अंदर ट्रैप हो जाता है जो कि लॉ डोमेन होती है टाइम लॉ की, और वहाँ पर वो पूरी तरह से फंस जाता है। यहाँ पे Luo Feng भी स्टन हो जाता है। अब यहाँ पे दिखाया जाता है पेंग फेंग नाइट को जो कि अपने डोमेन में कंट्रोल बनाए हुए था और अपनी टेक्निक जो कि विंड एनिहिलेशन होता है उसका यूज करता है। इसी के साथ दिखाया जाता है Luo Feng को जो कि वहाँ पे उसको ब्लॉक करके वहाँ से निकलने की कोशिश करता है और वो वहाँ से निकलने की कोशिश करता है। अब दिखाया जाता है वो उस अटैक को सी विंग से कम्प्लीटली डेयर नहीं करता है कि उसे रोक पाए, क्योंकि उसे पता था कि वो पेंग फेंग नाइट बहुत ही स्ट्रांग है और वो उसे जरूर थोड़ा सा डैमेज दे देगी। और दिखाया जाता है कि उस एक अटैक के कारण ही Luo Feng का 60% अनडाइंग बॉडी पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाता है, जिसको देखकर Luo Feng टेरिफाई हो जाता है और Luo Feng सोचने लगता है कि इसके एक ही अटैक ने मैं 60% अनडाइंग बॉडी तक को डिस्ट्रॉय कर दिया है। लेकिन Luo Feng के पास रिमोट ओशन बॉडी होती है जिसके कारण वो अपने पूरे के पूरे गोल पूरे के पूरे अनडाइंग बॉडी को एक ही झटके में हील कर लेता है, जिसके बाद वो वहां से निकलने की कोशिश करने लगता है। दिखाया जाता है पेंग फेंग नाइट को, जिसे कि विश्वास नहीं होता कि आखिरकार Luo Feng कैसे बच सकता है। अब पेंग फेंग नाइट पूरी तरह से हैरान हो चुका था कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। उसे पता था कि एक यूनिवर्स ओवरलॉर्ड जो कि उसके लेवल का है वो इससे अफेक्ट नहीं हो पाएगा, लेकिन फिर भी ये एक लेथल मूव था किसी भी ऑर्डिनरी यूनिवर्स नाइट की, और वो भी उसने टाइम लॉ डोमेन के अंदर यूज किया था। तो Luo Feng को इसमें बहुत ज़्यादा इंजर्ड होना चाहिए था, लेकिन Luo Feng ने फिर से अपने 100% बॉडी को गेन कर लिया है और वो सोचने लगता है जरूर उसके पास क्लोन टेक्निक है, उसके पास अपने एक नई बॉडी होगी। अब यहाँ पे पेंग फेंग नाइट उसका पीछा करना फिर से शुरू कर देता है और वो कहता है कि लगता है मुझे उसके सारे बॉडीज को डिस्ट्रॉय करना होगा तभी मैं उसको ले पाऊंगा। यहाँ पे वो उसका पीछा करने लगता है और वो उसको मारने लगता है और दिखाया जाता है कि वहाँ पे दो विरपुल आ जाते हैं। अब यहाँ पे कई सारे चैप्टर्स गायब होते हैं, मतलब कहीं कहीं पे एक एक चैप्टर्स पूरी तरह से गायब हो गए होते हैं और उसकी कहीं भी एक्सप्लेनेशन नहीं होती है। अब यहाँ पर से एक चैप्टर पूरा ही गायब होता है जिसको कि मैं शॉर्ट में एक्सप्लेन कर देता हूँ कि आखिरकार पीछे क्या हुआ होगा। अब यहाँ पे हमें जितना भी आगे पढ़ा था उससे पता चला कि Luo Feng ने उससे भागने की कोशिश की और Luo Feng का इस हद तक सिचुएशन आ चुका था कि Luo Feng को अपनी नाइन रिमोटनेस बॉडी को डिस्ट्रॉय करना पड़ गया था, सेल्फ डिस्ट्रॉय करना पड़ गया था, जिसके कारण वहाँ पे वो पेंगफेंग नाइट का थोड़ा सा गॉडली बॉडी भी डैमेज हो जाता है। असल में वो यूनिवर्स ओवरलॉर्ड होता है, जिसके कारण Luo Feng को तकलीफ हो रही होती है। अगर वो एक यूनिवर्स नाइट होता तो Luo Feng उसे फाइट करके उसे जरूर मारने की कोशिश करता, लेकिन दिखाया जाता है कि Luo Feng ने उसे इंजर्ड कर दिया होता है और ह्यूमन रेस की तरफ से भी एक और बंदा आ चुका होता है जो कि जियो फेंग नाइट होता है, जो कि Luo Feng को बचाने के लिए आया हुआ होता है। और पिछले एक चैप्टर में यही एक डिटेल होगा जो कि स्किप होगा। और अब फिर हमें दिखाया जाता है जियो फेंग नाइट को, जो कहता है Luo Feng से कि तुम एक यंडाइंग में रहकर भी पेंगफेंग नाइट को इंजर्ड कर पा रहे हो, जो कि एक यूनिवर्स लॉर्ड हो, और तुम यहाँ पे बहुत ही इंप्रेसिव हो, तुम्हारी लॉ कॉम्प्रिहेंशन भी बहुत ही अच्छी है। तो Luo Feng स्माइल करते हुए कहता है मैं तो बहुत ही लकी हूँ। अब यहाँ पे बहुत ही बकवास होती है, जो कि वही सारी बकवास लिखी हुई होती है जिसको मैं स्किप करता हूँ। और अब फिर हमें यहाँ दिखाया जाता है Luo Feng को, जहाँ पे वो फाइनली वापस आ चुका होता है। और यहाँ पे Luo Feng ने अपने पास एंशिएंट बोर्ड गैलेक्सी टेक्निक को भी यूज़ किया होता है और वो वहाँ भागने के लिए अपने कई सारे वाइटल ट्रम्प कार्ड्स को भी दिखा दिया होता है, जिसमें से कि एक नाइन रिमोट मास्टर होता है और वहाँ उसकी डोमेन होती है जो कि उसकी लॉ डोमेन स्पेस डोमेन होती है, जिससे कि वो I am the universe नाम की टेक्निक को परफॉर्म कर सकता था वहाँ से भागने के लिए। उससे भागने के लिए Luo Feng ने इसी सबको यूज़ किया होता है। और अब फिर हमें दिखाया जाता है उन सारे वर्ल्ड ऑफ ग्लोरी में, जहाँ पे सारे हायर्स में हसल मची हुई थी और सब लोग कह रहे होते हैं कि आखिरकार बैटल का क्या रिजल्ट निकला है। और यहाँ पे सबको विश्वास नहीं होता कि बार्कमेर एम्पर यहाँ पे Luo Feng से हार जा चुका है और उन्हें किसी को भी विश्वास नहीं हो रहा होता है। और वो कहता है कि वो बिना किसी लॉ कारण के वो हार चुका है और सबको पता चल चुका होता है कि Luo Feng बहुत ही पावरफुल होता है। और Luo Feng वहाँ से आ चुका होता है, वहीं पे आ चुका होता है, जिसे देखकर जितने भी हार्स होते हैं वो सभी Luo Feng की तरफ देखने लगते हैं। जिसके बाद Luo Feng ट्रू या नाइट के पास जाने लगता है और यहाँ पे Luo Feng कहता है कि मैंने यहाँ पे बैटल को ऑलरेडी फिनिश कर दिया है और मैंने बाद में एम्पर को मार भी दिया है। और सब लोग यहाँ पे बहुत ही खुश होते हैं Luo Feng के Luo Feng के पावर के बारे में और सब लोग Luo Feng के इस पावर को लिए बहुत ही खुश होते हैं कि Luo Feng भी एक यूनिवर्स नाइट को टक्कर दे सकता है। अब Luo Feng वहाँ पे वर्ल्ड ऑफ ग्लोरी में आता है तो सामने पेंगफेंग नाइट भी होता है। अब वहाँ पे Luo Feng पेंगफेंग नाइट को देखता है और Luo Feng की तरफ वो पेंगफेंग नाइट भी देखता है। अब उन दोनों के बीच में जो हुआ वो किसी को भी नहीं पता होता है कि आखिर उन दोनों में फाइट हुआ है और Luo Feng ने उसके गॉडली बॉडी को इंजर्ड कर दिया है। अगर ऐसा किसी को पता चला तो फेंगफेंग नाइट की बहुत ही बदनामी होने वाली है और Luo Feng ने भी उसके बारे में कुछ नहीं बताया होता है। यहाँ पे फिर पेंगफेंग नाइट वहाँ से चला जाता है और अब फिर Luo Feng यहाँ पे जान चुका था कि यहाँ पे Luo Feng के दुश्मन और भी ज़्यादा होने वाले हैं और Luo Feng को और भी ज़्यादा स्ट्रांग होने वाले हैं, क्योंकि Luo Feng का अभी एनिमी यूनिवर्स नाइट ही नहीं रहा, बल्कि यूनिवर्स ओवरलॉर्ड से भी सामना होने वाला है। और अब फिर फिर से यहाँ पे एक और चैप्टर गायब हुआ था, मैं खोजने की कोशिश तो किया लेकिन यहाँ पे चैप्टर गायब ही हो रहे हैं, बहुत सारे चैप्टर्स आगे में गायब हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पे अच्छे से बता दूंगा कि पीछे वाले चैप्टर्स में क्या हुआ है। अब यहाँ पे Luo Feng आके ट्रूयान से बात किया होगा, जिसके बाद Luo Feng वो सारी कहानी बताया होगा जो कि उसके साथ हुआ होगा बार्टमेर एम्परर से फाइट करने के साथ। लेकिन यहाँ पे आने के बाद Luo Feng को पता चला था कि यहाँ पे थंडर बीस्ट भी आने वाला है, जो कि एट बीस्ट गॉड में से एक होने वाला है, जो कि यहाँ पे ट्रू ट्रेजर को देने के लिए आया होता है। और असल में आपको बता दूं कि एंसेस्ट्रल गॉड स्कूल में कई सारे ग्रेटेस्ट सुपर पावर्स मौजूद थे, जो कि ऐसे ट्रू ट्रेजर किसी को नहीं देते हैं। और यहाँ पे Luo Feng स्माइल करते हुए उससे पूछता है कि आखिर आपके कहने का क्या मतलब है, जूचेंग एम्परर के पास दो ट्रेजर्स थे और यहाँ पे मुझे एक भी नहीं मिल सकता है। आपको यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहा होगा कि आखिर ये क्या कह रहे हैं, मुझे भी थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ था, लेकिन आगे आप लोग सुनो, आगे आप लोग इसको अच्छे से क्लियर कर दूंगा। अब यहाँ पे ट्रू नाइटर उसे कहते हैं कि तुम जूचोंग एम्परर के बराबर नहीं हो, तुम्हें यह पता होना चाहिए कि जूचोंग एम्परर जो कि one of the best undying emperor रहा था, जो कि तुम्हारे जैसे ही कारनामे किया था, वो पूरी तरह से एंसेस्ट्रल गॉड स्कूल से समर्पित था। तुम यहाँ पे होंग अलायंस और ह्यूमैनिटी से जुड़े हुए हो और साथ में एंसेस्ट्रल स्कूल से ही जुड़े हुए हो, जिसके कारण एंसेस्ट्रल स्कूल तुम पे पूरी तरह से रिसोर्सेज नहीं खर्च कर सकती है। और जूचोंग एम्परर ने पूरी तरह से एंसेस्ट्रल स्कूल को ही ज्वाइन किया था, किसी और ऑर्गेनाइजेशन को नहीं ज्वाइन किया था, जिसके कारण एंसेस्ट्रल स्कूल उस पर पूरी तरीके से ध्यान देते थे, उसको ट्रू ट्रेजर दे सकते थे। लेकिन तुम भी चिंता मत करो, तुम भी बहुत ही पावरफुल हो, एंसेस्ट्रल स्कूल तुम्हें भी बहुत ही मानते हैं और तुम्हें भी इतना ज़्यादा वो जरूर वर्थ it मानते होंगे और तुम्हें भी ट्रू ट्रेजर जरूर मिलेगा। और अब फिर यहाँ पे ऐसे ही दिन बीतने लगते हैं। Luo Feng बोहोनिया आइलैंड में इंतजार करता है, वहाँ पे Luo Feng उन सारे बाग में एम्परर से जितने भी वैल्यूबल्स मिले होते हैं उन सबको देखने लगता है। इसी के साथ ही हमारा वीडियो खत्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।